चार लोगों के एक एक पांव एक रस्सी में बंधे और सब समुद्र में है। अगर कोई ये सोचता है कि तीन डूब जाएंगे और मैं बच जाऊंगा, ऐसा नहीं होगा शिक्षा में। चार स्टेक होल्डर्स एक साथ एक एक पांव सबका बंधा है। डूबोगे तो सब डूबोगे, उबरोगे तो सब उबरोगे। इसलिए एक समाधान चाहिए, सबको डूबने नहीं दिया जा, जा सकता, नहीं तो शिक्षा व्यवस्था ही डूब जाएगी बच्चों की। और एक बुनियादी बात, हम लोग किन लोगों को जानते हैं और धरना प्रदर्शन किसके लिए और इस बात के लिए हमारे अमित पुरी जी और अभिषेक दोनों सहमत होंगे मेरी बात से। मैं UTTAR PRADESH में इस चलने वाले 20 ब्रांडेड स्कूल की अगर बात करूं, सच्ची हो सकता है मेरी बात किसी को कड़वी, लेकिन सच्ची बात तो बाबू बाबू ये है, अगर दिल पे हाथ रख के पूछोगे, वहां जो बच्चा पढ़ा रहा है, कोरोना ने उसकी कमर नहीं तोड़ी, बटुआ हल्का किया है। सच्ची बात यह है, कमर नहीं तोड़ पाया कोरोना उनकी। मेरी बात कड़वी लगेगी, है ना? जो मैं नाम नहीं लेना चाहता, नहीं तो फिर वो एक अलग इशू हो जाता है, भाई ब्रांडिंग क्यों करी, क्या उनका विज्ञापन हो जाता है। लेकिन ये सच्चाई है। नोएडा में ऐसे ऐसे स्कूल हैं जहां तीन तीन चार चार पांच पांच लाख रुपया साल की फीस सहर्ष दी जा रही है और एडमिशन के लिए मारामारी है। सब ब्रीफ केस लेके खड़ा, बोले भैया हमारा ले लो क्या। लेकिन वो वो स्कूल UTTAR PRADESH भर का प्रतिनिधित्व नहीं करते। जो लवली पब्लिक स्कूल है फर्रुखाबाद में या विक्टर पब्लिक स्कूल है गोरखपुर में, वो कैसे चलेगा? ये मक्खन मलाई क्रीमी लेयर वाले स्कूल कितने UTTAR PRADESH भर में?